हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, मैं आज आपको रेलवे, एनटीपीसी और GROUP D की परीक्षा में पूछे गए सभी प्रश्न जो RRB, JE, RPF constable, SI आदि परीक्षाओं में पूछे गए हैं कि भौतिक विज्ञान के matrak चैप्टर से क्वेश्चन कराने वाले हैं, जिसमें हम यूथ youth competition टाइम की बुक द्वारा सभी प्रश्नों को हल कराने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, बने रहेगा वीडियो में अंत। भार की एसआई इकाई क्या है? तो इसका सही आंसर है डी। यह question RRB ALP technician में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर दो, भार का एसआई matrak क्या है? तो भार का एसआई matrak न्यूटन है। यह क्वेश्चन RRB JE में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर तीन, संवेग की इकाई क्या है? तो संवेग की इकाई है, संवेग बराबर होता है द्रव्यमान गुणा वेग। द्रव्यमान का matrak होता है किलोग्राम, वेग होता है मीटर प्रति सेकंड। तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है option number B. Question number चार, उद्योग में शक्ति की इकाई है। तो उद्योग में शक्ति की इकाई है अश्व शक्ति। RRB ALP technician में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर पाँच, ध्वनि को मापने के लिए कौन से एकक यूनिट को उपयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर है ए, डेसिबल। RRB NTPC में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर छः, विद्युत आवेश का एसआई matrak क्या है? तो विद्युत आवेश का एसआई matrak है कूलाम। RRB NTPC में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सात, प्रकाश वर्ष निम्नलिखित में से किसकी इकाई है? तो यह इकाई है दूरी की। RRB JE में पूछा गया क्वेश्चन है। तो प्रकाश वर्ष दूरी की इकाई है। क्वेश्चन नंबर आठ, प्रतिरोध की एसआई इकाई है। तो प्रतिरोध की एसआई इकाई है ओम। तो बी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर नाइन, एसआई प्रणाली में प्रतिबल की इकाई है। तो प्रतिबल की इकाई है न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर।
क्वेश्चन नंबर दस, विद्युत धारा की एसआई इकाई matrak है। तो विद्युत धारा का एम्पियर, तो ए इसका सही आंसर है। RRB ALP and technician में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, आवेश की एसआई इकाई क्या है? ALP में पूछा गया क्वेश्चन है। तो आवेश की एसआई इकाई है कूलाम। क्वेश्चन नंबर बारह, निम्न को मिलान कीजिए। चुंबकीय फ्लक्स घनत्व का matrak होता है टेस्ला, स्वयं प्रेरण का होता है हेनरी, चुंबकीय फ्लक्स वेबर। तो डी इस पहले का ए, दूसरे का सी, तीसरे का बी, तो डी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर तेरह, निम्न में से किसकी इकाई ऊर्जा की इकाई के समान है? तो कार्य की इकाई ऊर्जा की इकाई के समान है। क्वेश्चन नंबर चौदह, शक्ति की इकाई को क्या कहा जाता है? तो शक्ति की इकाई को वाट कहा जाता है। RRB ALP में पूछा गया प्रश्न है। निम्नलिखित में से किसकी कोई इकाई नहीं है? तो सापेक्षिक घनत्व या आपेक्षिक घनत्व की कोई इकाई नहीं है। यह क्वेश्चन रेलवे ALP में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सोलह, विद्युत आवेश की एसआई इकाई क्या है? तो विद्युत आवेश की एसआई इकाई है कूलाम। तो सी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, निम्न में से अदिश राशि नहीं है। तो अदिश राशि नहीं है, यह है बल, जो कि सदिश राशि है, यह अदिश राशि नहीं है। यह क्वेश्चन RRB JE में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर अठारह, एम्पियर सेकंड किसकी इकाई है? तो एम्पियर सेकंड यह इकाई है आवेश की, आवेश की इकाई है, क्योंकि क्यू बराबर होता है I T, ampere second.
क्वेश्चन नंबर अठारह, ध्वनि की नाप की यूनिट क्या है? तो यह इसका आंसर है डेसिबल। RRB NTPC में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर बीस, गैलन सामान्यतः इस्तेमाल किया जाता है। तो इस्तेमाल किया जाता है आयतन की माप के रूप में। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, अनौपचारिक रूप से खगोलीय दूरी को व्यक्त करने के लिए लंबाई की कौन सी इकाई का प्रयोग किया जाता है? तो प्रकाश वर्ष का प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर बाईस, रेसिस्टेंस की यूनिट क्या है, यानी प्रतिरोध की यूनिट क्या है? तो इसका सही आंसर है ओम। RRB NTPC में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर तेईस, दबाव या दाब की ऐसा इकाई क्या है? तो इसका सही आंसर है न्यूटन प्रति न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर। क्वेश्चन नंबर चौबीस, दाब की एसआई मात्रक क्या है? तो है पास्कल, इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, पृथ्वी से लेकर सूर्य तक की अनुमानित दूरी की लंबाई की यूनिट है। यह है एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, यह एक खगोलीय दूरी। तो बी इसका सही आंसर है। एनटीपीसी में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, बल या फोर्स की एसआई यूनिट क्या है? तो इसका सही आंसर है न्यूटन। एनटीपीसी में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, निम्नलिखित में से कौन सी मात्रा की एसआई इकाई सही रूप से सुमेलित नहीं है? फ्रीक्वेंसी हर्ट्ज ये सही है। Pressure pascal, seismic condition, electric condition siemens, इसका सही तो इसका सुमेलित नहीं है, बी सुमेलित नहीं है।
क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, विस्थापन की एसआई इकाई क्या है? तो विस्थापन की एसआई इकाई है मीटर। तो ये इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर उनतीस, विभवांतर की एसआई इकाई है। तो विभवांतर की एसआई इकाई है वोल्ट। क्वेश्चन तीस, शक्ति की अंतर्राष्ट्रीय एसआई इकाई क्या है? शक्ति की अंतर्राष्ट्रीय एसआई इकाई है वाट। क्वेश्चन नंबर इकतीस, शक्ति का एसआई matrak क्या है? इसका सही आंसर है वाट। प्रतिरोध की एसआई इकाई क्या है? तो प्रतिरोध की एसआई इकाई है ओम। तो डी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, किस भौतिक राशि का matrak ओम है? तो यह है प्रतिरोध का। ये इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस चौंतीस, जी के मान की एसआई इकाई वही है जो है त्वरण। तो ए इसका, डी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, निम्नलिखित में से किन भौतिक राशियों की मात्राओं की इकाइयाँ एक समान हैं? कार्य और ऊर्जा की इकाइयाँ एक समान हैं। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, न्यूटन मीटर स्क्वायर की एसआई इकाई है तो यह है दाब की। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, newton metre square kilogram square की एसआई इकाई क्या है? तो यह है डी, गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियतांक। तो डी इसका सही आंसर है। प्रतिरोधकता की एसआई इकाई क्या है? तो यह है ओम मीटर। ए इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, भार की एसआई इकाई की एसआई इकाई के बराबर होती है तो यह बल के बराबर होती है।
क्वेश्चन नंबर चालीस, निम्नलिखित में किस युग्म की एक ही ऐसा इकाई नहीं है? गति और वेग की होती है, कार्य और ऊर्जा की होती है, बल और विस्थापन की होती है। तो इसका सही आंसर है सी, बल और दबाव इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, चाल की अंतर्राष्ट्रीय इकाई है, यह है मीटर पर सेकंड। क्वेश्चन नंबर बयालीस, दाब की अंतर्राष्ट्रीय एसआई इकाई क्या है? तो यह है पास्कल। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, संवेग की अंतर्राष्ट्रीय एसआई इकाई क्या है? तो बी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, निम्नलिखित में से किन दो भौतिक राशियों की इकाई एक ही है? तो बल और उत्प्रेक्ष की बराबर है, बल और भार के बराबर है। तो इसका सही आंसर है बी और डी दोनों। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर किसकी ऐसा इकाई है? तो यह इकाई है त्वरण की। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स की ऐसा इकाई जूल प्रति सेकंड है। तो फोर्टी सिक्स का आंसर सही क्या है? डी, शक्ति। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन की ऐसा इकाई न्यूटन है, वजन और बल की इकाई न्यूटन है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, विद्युत धारा की ऐसा इकाई क्या है? विद्युत धारा की ऐसा इकाई है एम्पियर। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, शक्ति की ऐसा इकाई है, तो शक्ति की ऐसा इकाई है वाट। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी की ऐसा इकाई वोल्ट है, ऐसा इकाई वोल्ट है, तो यह है विभवांतर।
Question number fifty one, coulomb किसकी एसआई इकाई है? तो यह है विद्युत आवेश की। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू, दाब की इकाई है। तो दाब की इकाई है पास्कल। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर, त्वरण की एसआई इकाई है। तो यह है मीटर प्रति second square. Question number fifty five, संवेग की एसआई पद्धति में इकाई इकाई है। तो संवेग की एसआई इकाई है kilogram metre per second. Question number fifty six, निम्नलिखित में से कौन सी तापमान की एसआई इकाई है? तो तापमान की एसआई इकाई है केल्विन। क्वेश्चन फिफ्टी सेवन, न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर की अंतर्राष्ट्रीय इकाई है। तो यह इकाई है दाब की। भार की एसआई इकाई वही है जो है बल की। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन, आवेश की एसआई इकाई क्या है? तो आवेश की एसआई इकाई है, इसमें आवेश की एसआई इकाई का ऑप्शन नहीं है, तो आवेश की एसआई इकाई होती है कूलाम। तो इनमें कोई भी आंसर नहीं है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, दी गई भौतिक राशियों में से कौन सी सापेक्ष राशि नहीं है? सापेक्ष राशि त्वरण, दूरी और वेग सापेक्ष राशि है, क्योंकि समय किसी अन्य भौतिक राशि पर निर्भर नहीं करता, तो यह सापेक्ष राशि है नहीं है।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन, निम्न में से किस राशि के लिए matrak नहीं है? तो आपेक्षिक घनत्व के लिए कोई matrak नहीं है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू, निम्न में से किस युग्म की इकाइयाँ समान नहीं हैं? चाल और वेग के समान है, दूरी और विस्थापन के समान है, कार्य और ऊर्जा के समान है, तो बल और दबाव की नहीं है। क्वेश्चन सिक्सटी थ्री, ओम मीटर की इकाई है, तो यह इकाई है प्रतिरोधकता की, तो इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर की ऐसा इकाई एम्पियर है, तो यह इकाई है विद्युत धारा की एम्पियर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव, मंदता की अंतर्राष्ट्रीय एसआई इकाई है, मंदता यानी त्वरण मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, तो डी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स, निम्नलिखित में से किस युग्म की एसआई इकाइयाँ समान हैं? तो यह इकाई है कार्य और ऊर्जा के समान है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन, एक पास्कल बराबर एक न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर। निम्नलिखित का सही मिलान सही मिलान करिए सही मिलान करिए। एक वाट बराबर एक नैनोमीटर पर सेकंड होता है। एक किलोवाट किलोवाट बराबर होता है एक हज़ार वाट। एक किलोवाट घंटा बराबर तीन पॉइंट छः इंटू टेन की पावर सिक्स जूल होता है। एक हॉर्स पावर बराबर सात सौ छियालीस वाट होता है। तो ये इसका सही आंसर है। क्वेश्चन सिक्सटी नाइन, विभवांतर की ऐसा इकाई क्या है? तो विभवांतर की ऐसा इकाई है वोल्ट। सेवेंटी क्वेश्चन, विद्युत धारा की अंतर्राष्ट्रीय ऐसा इकाई है एम्पियर।
क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन, तरंग दैर्ध्य का एसआई matrak है। तो तरंग दैर्ध्य के एसआई matrak है मीटर या एंगस्ट्रॉम में नापते हैं तरंग दैर्ध्य को। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू, इनमें से ऐसा इकाई में मोल का प्रतीक है। मोल का प्रतीक है मोल। विद्युत ऊर्जा का व्यावसायिक matrak क्या है? तो यह matrak है किलोवाट घंटा। तो ए इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर, matrak जूल प्रति सेकंड है, कूलाम प्रति सेकंड है। तो यह है एम्पियर। ये होता है, यह है एम्पियर। क्यू बराबर होता है I T और आई बराबर होता है क्यू अपॉन टी। तो एम्पियर होता है कूलाम प्रति सेकंड। सेवेंटी फाइव, तरंग वेग का matrak क्या है? तो तरंग वेग का matrak है मीटर पर सेकंड। ध्वनि प्रदूषण मापा जाता है, यह मापा जाता है डेसिबल में। ध्वनि की प्रबलता मापी जाती है, यह मापी जाती है डेसिबल में। यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें। Thank you for watching.